हाई प्रेंट्स दिसे चंचल सिंग फॉम जून फिजिटरपी आज हम बात करेंगे से साइज को अपने शेडियूल में डालके किस तरीके से बैक टू नॉर्मल लाइफ जल्दी आ सकते हैं तो जो लोग काफी टाइम तक ऑक्सिजन सपोर्ट पे रहे हो या बेड रिड़न र से नेक्स से टू में हम क्या करेंगे और एड़ंस स्टेज में जहांकि उंडियूररंस बिल्ड पर निय жांँ अपनी ताकत और स्टैमिना बदूंगे वहांं पर क्या क्या करएंगे तो सटस अब HC कार देंगे हमारा फोकस रहेगा प्राइमरिली सबसे पहले हमारी बात कर कि आप डिसुरेंट हो जाते हैं आपकी डिसीजन मेकिंग स्किल्स भी काफी हद तक अफेक्ट होती है तो हम इसको वेस्टिबिलर सिस्टम यानि कि हमारा जो कानों के अंदर लिक्विड होता है मुवमेंट के बाद हमें डिसुरेंटेशन महसूस होती हम उसको भी एक्टिव क्रॉस मुवमेंट करते हैं मारी एक्टिविटी जो डेली लिविंग है जो कि हम दिन भर काम करते हैं मारी मुवमेंट वेरियस सौट फंक्शनल मुवमेंट होती हैं जिसमें कि हम हर तरीके की मुवमेंट करते हैं तो हम एंकरेज करेंगे कि शुरू में ही हम क्रॉस बॉड पर हम जान दें कि कौन-कौन सी एक्सराइज स्ट्रेंट बिल्डिंग के लिए हम कर सकते हैं डिफरेंट स्टेजेज में और लास्ट जो सबसे important है कि हमारा endurance हमारा stamina कैसे बढ़ा जा सकता है हर स्टेज में हम कैसे से इसको progressively करेंगे तो rehabilitation exercises शुरू करने से पहले आपको ध्यान रखना है कि कुछ precautions है precautions क्या है कि अगर आपको fever है तो आपको यह start ही नहीं करना है अब है अगर आपको shortless of breath breathless हो रहे हैं just to start with तो अभी आपको यह start नहीं करना है किसी भी टाइप का chest pain आपको feel होता है तो आपको start नहीं करना है palpitation यानि कि आपको you are aware about your own heart beat आपको लग रहा कि आपका heart धड़क रहा है बहुत घवराट हो रही है तो भी आपको यह नहीं करना है उसके लिए थोड़ा weight करेंगे और अगर आपको पैरों में swelling आ जा रही है थोड़ा चलने से या कुछ करने से तो भी आप यह exercise नहीं करेंगे और अगर आप यह करना शुरू कर चुके हैं किसी भी stage में advance में या beginning stage में या middle stage में किसी भी stage में आपको गर dizziness फील होती है तो आप इसको बंद कर देंगे अंटिल आप इसको किसी doctor or physician या therapist से consult करें तो सबसे पहले हम टार्गेट करेंगे हमारे lungs पर यानिके breathing mechanism पर आप simply अपने कमर के बल लेड़ जाएंगे घुटने बेंड कर लेंगे अपने palm को अपने tummy पर रखेंगे बैली पर and normal breathe in for two to three seconds breathe into your belly यानिके सांस पेट में लेना है पेट फूलेगा जब सांस अंदर जाएगा तो यह महसूस करें कि आपके उंगलियां फैल रही है पेट के ओपर जो आपने रखी हैं बैली के ओपर and then breathe out belly breathing यानि diaphragmatic breathing और योगी ब्रीधिंग भी बोलते हैं इसको इससे आपको relaxation होती anxiety घटती है आपकी आपने देखा होगे कि काफी लोग जब restless होते तो दे यूज everything shoulder वाली neck muscles ब्यूज करेंगे shoulder को hinge कर लेंगे सांस लेने के लिए सब कुछ करना पड़ता है क्योंकि यहां पर relaxation होगी और आपको belly breathing improve और encourage करनी है तो आप लेट के सिर्फ एक मिनिट तक यह practice करेंगे इसमें जितनी breathing calmly हो जाए that is great यही चीज आप पेट के बलेट के करेंगे उसमें आप head down आप चेस्ट के नीचे पीलो ले सकते हैं अगर आपकी belly ज्यादा है पेट ज्यादा है तो चेस्ट के नीचे पीलो लेके head down position में लेके same mechanism धोराएंगे इसमें आप अपने पैरों के टोज के नीचे पीलो रख सकते हैं whatever makes you feel comfortable उस position में आएं और जो next है humming singing या फिर हम इसको कह सकते कि ओम का उचार्ण जो करते हैं आप उसमें हम जो sound आएगी हम करके उससे vibration create होगी लंग्स में जो vibration create होने से you will feel better यह है first stage की exercises second stage में आप लेट के breathing नहीं करेंगे आप sitting position में आएंगे वही breathing techniques कि आप recline हो सकते दिवार के साथ लग सकते अगर आपको मेहसूस होता है तो आप same breathing techniques आप sitting position में supported और फिर unsupported बैठके practice करें यह एक से डेड़ मिनिट करना sufficient है क्योंकि आप पहले लेट के कर रहे थे आप बैठ के कर रहे तो एक progression है आप easy से मुश्किल की तरफ जा रहे हैं जब आप बैठ के easily breathe करना शुरू कर दें तो आपको progress करना है next stage के लिए उसमें आप standing में यही breathing exercise करते रहना standing में मतलब जो आप अपना normal खड़े होके breathing exercise practice करते रहे simply आप अपने कोई भी काम कर रहे हो तो keep breathing and always try करें कि आप अपने belly breathing को promote करें रादर दन चेस्ट में पहले करके और belly में बाद में वो ठीक नहीं है कि इस breathing technique से आपको काफी benefit होगा आप ease out हो जाएंगे और इसका further advance endurance stage है जो हम क्योंकि हमने इसको different stages में बाटा है तो advanced stages में क्या है कि आपको यह चीज कोई भी activity करते हो चलते वक्त वाक करते वक्त आप वाक कर रहे हैं और यह breathing proper deep breathing साथ साथ करते रहे हैं आपको तो यह हमारा first stage cover हो गया जिसमें कि हम breathing की बात कर रहे थे कि advanced stages में हम basic advanced तक कैसे कैसे progress करेंगे next line of treatment जो हमने इसमें करना है वह हमारे vestibular system को activate करना है तो इसमें क्या होता है कि usually pain behind eyes और जैसे भी थोड़ा सरगोमाने से they feel disoriented तो आपको practice ही करना है कि sitting position में eyeball movements करने sitting में up down up down eyeball को को ही move करना है and then second one is left right left right left right यह आपको about 30 seconds एक करना याने कि up down और left right 30 30 seconds each इसके अलावा कि आप अपने sitting position में ही head को left head को right head को left head को right इस तरीके से आप randomly और easily move कर सकते हैं यह progression wise बता रहें कि पहले उससे start करना है एंडेन एक एक मिनिट यह एंडेन head up head down अब डाउन यह आप वेस्टिबलर सिस्टम को activate करने के लिए second stage में कर है तो second stage में ही मैं आपको दो exercise और बताता हूं इसमें आप sitting position में आएंगे पैर जो हो planted रहेगा ground पे और आगे पीछे rocking करेंगे हाथ उपर ऐसे इसका progression इसी exercise का progression है कि आप इस momentum के साथ उठ जाएंगे और फिर बैठ के नीचे मोमेंटम लेंगे और उठ जाएंगे तो यह आपको काफी easy लग रहा होगा बट यह चो लोग काफी critical होते हैं उनके लिए easy नहीं होता है यह second stage में करते हैं इसके अलावा बैड पर rolling भी आप encourage कर सकते हैं कि initially उनको turning on the bed itself is very difficult तो आप उनको encourage करें कि sitting position में है and all of a sudden roll in this side and on the opposite side so आप उनके गुटने उनको encourage करें कि उनको गुटना bend करें just roll stay there roll back this way so उससे क्या होगा कि उनको जो disorientation create होता है वो नहीं होगा फिर मतलब थोड़ा सा मुमेंट से चक्कर आना और disorientation यह होना बंद हो जाएगा so on this stage we can try these exercises advanced stages में हम क्या करेंगे vestibular system को activate करने के लिए हम crawling position में आ जाएंगे राइट और हम body के साथ नेक भी move करेंगे अब डाउन अब डाउन इसके अलावा next exercise इसके लिए होगी कि आप सीधे लेट जाएंगे arms को place कर लेंगे इसको उठाके either side encourage करेंगे twisting activities like this so these are very generalized exercises बट इनके काफी better responses होते हैं तो इससे हम अपना vestibular system को काफी activate कर लेंगे हमारा balancing problem और हमारा जो चक्करवकर जो महसूस होते हैं fatigue weakness के काण वो सब धीरे धीरे counter हो जाएगा जो हमारा next pillar है इस rehabilitation phase का हुआ है cross body pattern को ज्यादा encourage करना है तो हम starting में तो क्या करेंगे bed में ही जब वो initial stage में होंगे तो हम encourage करेंगे कि वो अपना यह वाला movement encourage करें आप इससे आपकी core muscles भी activate होती है अगर आप उसको ध्यान से करेंगे तो इसको आप टक करके करेंगे तो cross muscles, core muscles भी activate होंगी तो यह initial stage में तो आप लेट के करेंगे next stage में तो जब आप यह better कर पाएं तो आप इसका progression है कि arms को उपर कर लें इससे आपकी core muscles activate होती है अगर ठीक से बैठे सीधा और cross body patterns को encourage करें इस तरीके से right so यह movement करने से आपको काफी core muscles में strength मैसूस होने लगेगी इसको difficult करने के लिए आप हातों में water bottle या weight मी ले सकते हैं बट वो क्योंकि यह stage काफी basic है और according to patient strength ही करना है तो आप यह encourage कर सकते हैं नेक्स्ट जब आप इस सब को असानी से कर पाएं तो आप इस pattern में आ जाए और bird dog moment होती है जिसमें की आप यह touch करेंगे and then move out touch move out diagonally opposite leg और hand को इसको bird dog बोलते हैं यह movements आप encourage करेंगे तो यह cross body patterns आप यूज कर सकते हैं यह काफी beneficial होंगे rehabilitation में strengthening एक important part है तो पहले हम setting position में encourage करेंगे activities जिसमें की shoulders और arms ज्यादा move तो इसमें हम simple exercises with breath और और simply यह initial stage में हम encourage करेंगे कि इसके n number of repetition at least 10 repetitions of 3 each करे जाएं क्योंकि इसमें कोई external support या weight नहीं ले रहे हैं तो यह काफी है beneficial होगा इसी की next stage progression में हम थोड़ा सा weight carry करेंगे हाथ में इसमें आप के पास weight नहीं है तो आप one liter water bottle half liter water bottle आपकी strength के साब से ले सकते हैं तो आप starting करेंगे biceps curls से यह कितना करना है depending like आप beginner हैं बिल्कुली तो आप यह light weight से 1010 के two to three sets कर सकते हैं राइट आप इन weights को यहां लाके यूं कर सकते हैं shoulder presses बैठ के ही करना आपको यह ठीक है अगर आप बहुत ही अच्छा मैसूस कर रहे हैं तो ही आप abduction exercises करें नहीं तो इनकी ज़रूत नहीं और breathing pattern बना लें जिसमें कि जब भी आपकी बॉड़ी open up होती है तो breathe in and then when it collapsing down breathe out right so यह आप 10 repetitions of three sets each कर सकते हैं अगर आपकी इतना stamina नहीं है तो आप एक-एक सेट से धीरे-धीरे बढ़ाएंगे इसका जो progression है क्योंकि आपने stage one and stage two देख लिया next stage में क्या है कि हमने हाथों की तो कर ली next stage में हम lower body की movements करेंगे तो अभी जो exercises है वो standing position में होगी इसमें क्या करना है हमें heel raise करना है अप down अगर आपका balance अच्छा नहीं तो आप किसी चीज को hold कर सकते किसी भी door handle को या wall के साथ up down, up, down, up, down, up, down यह repetitions आपकी strength के ओपर depend करेंगे आप 10 repetitions of one or two करें and then देरे-देरे progress करें इसी का progression आप supported squats करेंगे या किसी door handle को पकड़ लेंगे या किसी chair को जिस पर कोई बैठा हो या किसी दरवाजे के handle को and then partial squats करेंगे ऐसे support के साथ आप किसी भी चीज का support जरूर लेंगे here I am not taking any support अब इस तरीके से squats start with like doing five and then देरे-देरे बढ़ाएं पांच करके उसके बाद इसके अलावा आप wall presses शुरू करेंगे जैसे हम push-ups करते हैं आप wall के जाएंगे and just पूरा body weight अपने आंस पर डालेंगे आप corner of the wall पर भी जा सकते हैं आप simple wall पर भी जा सकते हैं और आप कोई बहुत easy लगे तो आप थोड़ा किसी recline surface पर जैसे किसी table या उस पर भी जाके आप इस तरीके से कर सकते हैं तो यह advanced stages है यह कितना करना it depends like आप 4-5 से शुरू करें एक दो बार और उसके बाद धिरे धिरे बढ़ाएं तो यह क्या ही आपका strength and stamina build करेगा now important thing is endurance building endurance building में आएगा कि आप encourage करें कि बिना रुके starting में बिना रुके 5 मिनट तक walk करें और यह दो से तीन बार अगर दिन में कर पाएंगे it is great जब आप इसको easily कर पाएं तब आपकी stamina आपको allow करता है तो next stage में हम इसको up to 10 minutes without stopping walking हम करेंगे और इसको build करेंगे second stage में 10 minutes से लेके 20 minutes तक विदा रुके continuous walking कर सके एक optimal pace पे और advanced stage में जब endurance आती है तो उसमें हम walk करेंगे half an hour to 45 minutes वो brisk walk होगा और उसका pace इतना होगा कि आप किसी से बात कर रहे हैं तो आप shortness of breath नहीं है मतलब आप किसी से converse easily कर सकते चलते चलते speed से भी चल रहे हैं और आपकी pace ऐसी होनी चाहिए कि आपका heart rate इतना ज़्यादा ना बढ़े कि आप उससे बात करते हाँ होने लग जाए तो हाफ ना नहीं है एक ability to converse होना चाहिए कि आप बात कर पाएं उस pace पर आपको चलना है और that is for half an hour to 40 minutes यानि कि आदे घंटे से पौने घंटे तक आप ये कर पाएं तो आपकी endurance इंप्रूव होगी तो ये कुछ स्टेजेज थे हर एक के इसमें की हमने strength पर फोकस किया endurance फोकस किया vestibular system पर फोकस किया और हमारे cross body patterns पर फोकस किया और सबसे जरूरी था breathing breathing exercise के बाद आप प्राणाम में मूँ कर सकते हैं तो ये सब आप करेंगे तो आपको काफी benefit होगा आपकी recovery काफी smooth होगी और आपके symptoms जल्दी सबसाइड हो जाएंगे body ache body pain थकान वो और लोगों को ज़्यादा दिन तक रह सकता अगर आप ये technique यूज़ करेंगे ये चीज़े यूज़ करेंगे तो आपको महसूस होगा कि आप औरों से जल्दी ठीक हो पाएंगे आप ये सब करके देखेंगे I hope ये आपको काफी beneficial देखते हैं आप उनको ये जरूर बताएं कि ये सब आप कर सकते हैं और इससे काफी benefits होते quick recovery होती है इस वीडियो को आगे भी share करें और हमारे चैनल को like और share करें और further वीडियो के लिए subscribe करें thank you for watching